मिथुन चक्रवर्ती के साथ काम किया वहीं अगर बात करें दिभ्या भारती और मिथुन चक्रवर्ती के साथ दो फिल्मे की हैं एक हे सतरंज, दूसरी है दिलासना है, दिलासना में दिभ्या भारती, सारुक खान, जीतेंद्र, मिथुन चक्रवरती, दिंपल कबारिया जैसे एक्टर नजर आये थे, वहीं सतरंज में जैकिस रौफ, कादर खान, सक्तिकपूर और मिथुन चक्रवरती, दिभ्या भारती, चौही चावला नजर आए थे लेकिन आपको जानके है हारानी होगी कि सिर्धेवी के साथ जो चीज़ी रभारती के साथ भी यह कहें कि जो चीज़ी रजब्रत्रे के साथ हूई है सिर्देवी के साथ भी हुई है अपने समय की मसूर अदाकार रही इन दोनों ही अवनेत्रियों में कई समानता हैं थी पेहत कम उम्र में दोनों ने वो इस्टाडम हासल किया जिसकी कामना सायद हर अवनेता नहीं कर सकता जहां एक और सिर्देवी भारती सिनेमा की पहली महिला सूपरिस्टार बनी तो वहीं दिब्या भारती सेफ नेत्री बन गई थी इसके लिए काम करने के लिए डेक्टरों की लाइन लग जाती थी दिब्या के जन दिन से एक दिन पहले सिर्फ यही नहीं दोनों में और भी कई गहरे कनेक्शन है सुरुआत में फिल्मों में काम करने से दिब्या भारती के मातापिता ने इंकार कर दिया क्योंकि दिब्याभरती उसमें बहुत छोटी थी और उन्हें वे फिल्मों में कोई दिल जच्पी नहीं थी लेकिन आखिरकार वो वक्त आही गया जब 14 वर्स की दिब्या अपनी पढ़ाई छोड़ फिल्म जश्री में आ गई 90 के दसक की सुपर हिट फिल्म लाडला में सिर्देवी ने दिब्याभरती को रिप्लेस किया था जबकि फिल्म का काफी हिस्ता दिब्याभरती ने सूट किया था लेकिन अचानल जब दिब्याभरती की मौत हो गए दो सिर्देवी को इस फिल्म में साइन किया गया जिसके बाद फिल्म की सूटिंग पूरी की गई फिल्म लाडला के लिए सिर्देवी उसी जगा सीन सूट कर रहे थी जहां दिब्या भारती ने सूटिंग की थी इसी सीन में उनके साथ रवीने टंटन और सक्तिकपूर भी थे ये बाद दिब्या भारती की मौत के छे मेंने बाद की थी उसके बाद सक्तिकपूर ने टीम को गायतरी मंतर जाब करने को कहा रवीने टंटन ने सुर्देवी का हाथ पकड़ा और कुछ देर तक गायतरी मंतर का जाब किया फिर जाकर इस फिल्म की सूटिंग पूरी हुई इन दोनों की मौत भी एक रहसमाई तरीके से हुई है यो तो कानूनी नेजरियों से देखे तो सुर्देवी की मौत एक हासा बताई जाती है दुबाई पुलिस इस केस को बंद भी कर चुकी है लेकिन सवाल खड़े करने वाले तमाम तरह की दलिले दे रहे है कुछ लोगों का कहना है कि जब सुर्देवी सराब पीती ही नहीं थी तो उनके सरीर में इलकोहाल आया कैसे यहां तक कहा जा रहा है कि स्रीदेवी 48 घंटे तक होटल से बाहर क्यों नहीं निकली थी यहां की दिल की धड़कन बन चुकी दिब्या भारती की मौत भी ठीक इसी तरह हुई इस हासे ने देश को जजोर कर रख दिया था उनकी मौत उनकी घर पर ही हुई थी जिसे हासा बताया गया जाच में सामने आया कि वा सराब के नसे में थी जिसकी वज़े से वे अपने घर की बालकनी से फिसल कर नीचे गिर गई उस वक्त उनके फैन ने भी इस हासे को मानने से इंकार कर दिया था यहां तक कि उनके पति साजित नाडियाड वाला इस केस में सक के घेरे में आये थी लेकिन बाद में पुलिस में इस केस को बंद कर दिया